कैसे दोस्तों आज हम आपको दिखाऊंगा कैसे ब्लेन स्केल डोइंग करते हैं तो प्लेन स्केल डोइंग करने के लिए एक पॉब्लेम आपको सौल्प करने पड़ेगी जैसे कि इस पॉब्लेम दिया हुए कॉंस्ट्रेक्टे स्केल 1 इस्टो 4 तो 100 cm और लोंग इनाग तो मेजर आप 5डेसिबिटर इस पॉब्लम से आपको लेंद अप्डेस्केल निकलने पड़ेगी तो इसलिए और एफ और रियल फेक्टर दिया हुए 1 इस तो 4 और एम डॉट एल और मैक्सिमम्म लेंद दिया हुए 5डेसिबिटर तो यहां से लेंद अप्डेस्केल आपको निकलने पड़ेगी लेंद अप्डेस्केल इक्वाट्व अरे इंटू मैल तो आइफ वन इस तो फॉन बाई 4 इनटू 5 तो यहां से जो टोटल लेंद अप्डे 25 डेसिमीटर तो 1.2 डेसिमीटर निकल लेगा तो इसको सेंटिमीटर करोगे तो 12.5 सेंटिमीटर होगा तो जो टोटल लेंथ होगा प्लेन स्किल का वर लेंथ होगा 12.5 सेंटिमीटर तो यहां से हम 12.5 सेंटिमीटर माप ले ली थी हूँ यह जो लेंथ है यह लेंथ को आपको 5 घर ने भाग करने पड़ेगी तो इस लाइंड की टर्णने के बाद एक एंगेल लेना पड़ेगा तो हम यहां पर एक 30 डिग्री एंगेल ले ले दिए हूँ तो यह जो लेंथ ले ले लिया है इसको पुनाज घर में भाग करने पड़ेगी तो डिवाइडर से 1 सेंटिमीटर माप ले कर इसको पुनाज घर में भाग कर देती हूँ अब यह जो लास्ट लाइन आया वो लास्ट लाइन के साथ हो जो 12.5 का इंड है वहां जोनना पड़ेगा इसके बाद यह पहला ली आपको एक के बाद एक टानने पड़ेगी पैरलल हो गया अब उपर में यह नाइट डिपी करकर एक के बाद एक टानने पड़ेगी तो हो गया अब यह जो पर में जो एक लाइन आएगा वो वान सेंटिमीटर करके अब वो जो फस्ट घर है उस घर में भी एक एंगल लेने पड़ेगा तो हम यह सिक्स्ट डिग्र एंगल ले लेती हूं इसके बाद डिवैडर से टू या थ्री मिलिमिटर लेकर वो जो एंगल है उपर में उस एंगल को दस घर में डिवाइट करने पड़ेगी इसके बाद वो जो दस नंबर घर है उस घर के साथ फास्ट घर की जो एंट लाइन आपको दिखा रहा है वो लाइन जूनना पड़ेगा इसके बाद इसको भी पहला ली एक के बाद एक टांडी पड़ेगी तो आप जैसे देख रहे हो यह हो गया ड्रॉइंग तो ऐसे ब्लेनिस्केल ड्रॉइंग कर ना होगा थैंक यू सू मच वीडियो फूरा देखने के लिए प्लीज सब्क्राइब आपर चैनल